Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Differing Strands within the Movement. क्या है Differing Strands, कौन सा मूवमेंट? तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। सारे डॉट्स को कनेक्ट करते चलना। पिछले वीडियो में मैंने आपको एक सवाल के साथ छोड़े गया था कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में अलग-अलग ग्रुप्स पार्टिसिपेट करेंगे, अलग-अलग ग्रुप्स अलग-अलग आइडियाज के साथ पार्टिसिपेट करेंगे, कहां पार्टिसिपेट करेंगे, तो वो सारी चीजें जो है, और साथ ही साथ यह जो वीडियो है तो एक पैराग्राफ ये बुक में छोटा सा चार लाइन का, लेकिन मैंने इसे एक फिलर की तरह इस्तेमाल किया है, तो अभी तक जितना भी हमने पढ़ा है ना उसको सबको समेट लेंगे एक चार्ट पे, ठीक है। तो इसे एक फिलर की तरह इस्तेमाल करना इस वीडियो को। इस वीडियो में आपको सारी चीजें रिकॉल हो जाएगी पिछली, क्योंकि यह जरूरी है। जरूरी क्यों है? क्योंकि आप जितना भी पढ़ रहे हो ना तो आगे पार्ट पीछे सपाट मत करना, उसे होल्ड कंसोलिडेट करके चलना, तभी कहानी बन पाएगी आपकी। तो वो कहानी मैं बनवा दूंगा। आप एक काम कर लेना, क्या क्या टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, तो वहां पे आपको नोट्स मिल जाएंगे चैप्टर खत्म होने के बाद में, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से फ्री में, ठीक है। साथ ही साथ Unacademy ऐप जो है तो उसे डाउनलोड कर लेना, वहां पे आपको बहुत सारे, अ, special classes, quiz, अ, स्कॉलरशिप एग्जाम्स वगैरह, ये सारे सब कुछ फीचर्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे आपको। बस DIGRAJ पासकोड का इस्तेमाल करना है। अब देखिए, तो अगर अब हम बात करते हैं किस चीज की, अ, अगर हम बात करते हैं नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की, तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, खिलाफत मूवमेंट जो था ना, तो it began in जनवरी 1921, ठीक है। मानते हो इस चीज को क्यों? क्योंकि हमने देखा प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया दिसंबर 1920 के नागपुर सेशन में, और अब क्या है, अब भैया मूवमेंट लॉन्च करना है आगे, ठीक है, तैयारी पूरी होगी, चलो। अब लेकिन क्या है, अब जैसे यहां देखोगे तो अलग-अलग सोशल ग्रुप ने पार्टिसिपेट किया और हर सोशल ग्रुप, ग्रुप की अपनी कुछ अलग एस्पिरेशन थी। यहीं पे सवाल बनता है और यही सवाल आपको पकड़ना है। चैप्टर बहुत छोटा हो जाएगा, चैप्टर 5 टॉपिक्स में खत्म हो जाएगा, 5 क्वेश्चंस में समझ सकते हो आप, अगर आपने सवाल पकड़ना सीख लिया तो। मतलब एक बड़ा क्वेश्चन यहां पे क्या बनेगा बताएं, यहां पे एक बड़ा क्वेश्चन यही बनेगा कि different groups participated in non cooperation movement, ठीक है, विथ डिफरेंट नोशंस फॉर स्वराज, ठीक है, एक्सप्लेन। तो अब क्या है, डिफरेंट ग्रुप्स जिन्होंने पार्टिसिपेट किया वो कौन कौन थे? तो टाउन्स में कुछ लोगों ने पार्टिसिपेट किया, कंट्री साइड में पार्टिसिपेट किया, प्लांटेशन फील्ड्स में पार्टिसिपेट किया, और सबका आइडिया अलग था। वही चीज यहां लिखी है कि all of them responded to the call of Swaraj. एक मैसेज सबको क्लियर था कि महात्मा गांधी अगर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चालू करवा रहे हैं तो ऐसा नहीं बस मजाक हो रहा है, ठीक है, उस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के पीछे कोई ऑब्जेक्टिव रहा है, ठीक है, उस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के पीछे कोई ऑब्जेक्टिव रहा है, और वह जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट होगा उस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में हम सबको पार्टिसिपेट करना है। इतनी चीज सबको समझ आ गई थी, मतलब कि दिल्ली जाना है ये सबको समझ में आ गया, लेकिन अब कोई दिल्ली घूमने जा रहा है, कोई दिल्ली पढ़ने जा रहा है, कोई दिल्ली काम करने जा रहा है, ठीक है, वही चीज थी। तो all of them responded to the call of Swaraj, but the term meant different things to different people. लेकिन नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट इस टर्म का मतलब जो था अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग मतलब था, different things to different people, ठीक है। ये पॉइंट समझ में आया ना, कितना अच्छा पॉइंट है। तो वही आपको क्वेश्चन बनेगा कि notions for Swaraj were different by, uh, notions for Swaraj were perceived differently by different groups who participated in non-cooperation movement. Explain. तो अब आपको वही लिखना है, ठीक है। तो ये हम आगे आने वाले सबसिक्वेंट टॉपिक्स में एक एक करके पढ़ेंगे कि कुछ लोगों ने टाउन्स में पार्टिसिपेट किया, ठीक है, टाउन में क्या किस तरह से पार्टिसिपेट किया, एक क्वेश्चन यहां बन जाएगा आपका। मैं वही कह रहा हूं कि यह वीडियो एक फिलर की तरह लेना कि मैं आपको आइडिया दे दूंगा आगे कैसे पढ़ना है चैप्टर में, ठीक है। तो एक क्वेश्चन यहाँ पे ये बन सकता है कि जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट था, ठीक है, तो people participated very enthusiastically in towns, ठीक है। तो अब यहाँ पे सवाल ये बनेगा कि how the peoples in town participated in non cooperation movement, what were their notion for the Swaraj, ठीक है। वैसे ही रेबेलियन इन कंट्री साइड, तो उसमें आप दो चीजें पढ़ोगे, कंट्री साइड में भी एक गांव के क्षेत्र में लोगों ने किया और एक आदिवासी क्षेत्रों में लोगों ने किया, मतलब मेन स्ट्रीम कंट्री साइड और दूसरा ट्राइबल एरियाज, तो वहां पे लोगों ने क्या सोच के पार्टिसिपेट किया, ठीक है, what were their stands within the movement, ठीक। स्वराज इन प्लांटेशन, तो प्लांटेशन वर्कर्स जो थे, how they participated in non cooperation movement, what was their notion for the Swaraj, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स जो है वो आपको ब्रॉड क्वेश्चन जो है differing stands within the movement उसके बारे में इंट्रोड्यूस करते हैं। अब ये रहा सरप्राइज, ठीक है। सरप्राइज क्या, देखो, क्योंकि क्या हिस्ट्री के साथ, हिस्ट्री में एक बच्चों को दिक्कत ये जो जाती है, जो पर्सनली मैंने ऑब्जर्व करी है, सर आगे पढ़ते जा रहे हैं ना, लेकिन वो पीछे वाली चीज हम भूलते जा रहे हैं, मतलब कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो ये सबसे अच्छी चीज है। ये सबसे अच्छी चीज क्या है, देखो कि आपने अभी तक जो पढ़ा उसको जोड़ लो। इस चार्ट की आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं हट गया हूं इसीलिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लिया है, बाकी नोट्स तो आप डाउनलोड कर ही लोगे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके, ठीक है। तो अब जैसे यहां देखोगे आप तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में क्या है, आम जनता जो थी तो दे रेजेंटेड, वहां रेजेंटमेंट देखने को मिला, ठीक है। रेजेंटमेंट क्यों देखने को मिला, तो वही सारे कारण, फोर्स रिक्रूटमेंट था, फोर्स रिक्रूटमेंट के साथ चीजों के प्राइसेस बढ़ना, टैक्सेस बढ़ना, इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक, फूड शॉर्टेज, ठीक है। तो people resented the first world war and India's involvement was not so positive, clear हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या, महात्मा गांधी आते हैं, वो सत्याग्रह का आइडिया लेके आते हैं। ये पूरी कहानी देखी आपने, ये पूरी कहानी देखी। अब इसी बीच में क्या हो रहा है, ठीक है, नेशनलिस्ट फोर्सेस इंटेंसिफाइड। तो ये जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में सारा सब कुछ हुआ, इस कारण से कहीं ना कहीं नेशनलिज्म फोर्ज हो रही थी हमारे देश में, ठीक है, नेशनलिज्म स्ट्रांग हो रहा था। और उसी उसी पूरे टाइम पीरियड में क्या होता है, उसी टाइम पीरियड में 1919 की बात हो रही कि रॉलेट एक्ट पास कर देते हैं, तो रॉलेट एक्ट के चलते वो जो ब्लैक लॉ था उसके चलते जो खिलाफत मूवमेंट होता है, जो जलियांवाला बाग, मतलब रॉलेट एक्ट के चलते जो जलियांवाला बाग इंसिडेंट होता है और पैरेलल में जो खिलाफत मूवमेंट चल रहा था, तो ये सारी चीजें क्या कर देती है, ये फर्दर नेशनलिज्म की फोर्सेस को स्ट्रेंथन करती है, ठीक है। ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में कह सकते हैं जो लोग थे वो और ज्यादा तेजी से यूनाइटेड हो रहे थे। समझ आ रहा है ना ये किस तरह से चार्ट हमारा बहते हुए जा रहा है। अब इसी बीच में क्या हो रहा है, इसी बीच में हिंदू मुस्लिम को यूनाइट किया जा सकता है, लोगों के अंदर गुस्सा भरा पड़ा था, ठीक है, ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के अगेंस्ट में लोग एकजुट हो रहे थे और इसी चीज ने महात्मा गांधी को एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की, ठीक है। तो this provided an opportunity for the nation wide movement, और वो नेशन वाइड मूवमेंट बनेगा नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। तो अब हम यहां से क्या करने वाले हैं, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में जो अलग अलग ग्रुप्स थे उन्होंने क्या सोच के पार्टिसिपेट किया है उन्हें पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। क्लियर हो गया? चलो तो नेक्स्ट वीडियो में अब हम क्या करेंगे, टाउन्स में लोगों ने किस तरह से पार्टिसिपेट किया इस चीज को पढ़ेंगे। उम्मीद करता हूं चीजें आपको यहां तक एकदम क्लियर है, सारी चीजें समझ में आई है। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी साइन ऑफ करते हैं। Together we can, we will. Thank you, thank you very much.